अभी शेक शुरुवात आपसे करना चाहूंगा क्योंकि जब ममता बेनर जी को नंदी गराम के बाजार में चोट लगी तो सबसे पहले आप मौके पर पहुँचे आपने चश्मदीदों से बात की हुआ क्या कुछ पता चल पाया है क्योंकि अब जाच शुरू हो चुकी है ड गिड़ भी खटा है यहीं पर अभी हंगामा कुछ दिर पहले हो गया था पुल अधिकारियों की मौजूदगी में हंगामा हो गया था बीजेपी और टीमसी के समर्ता के दुसरे बिढ़ गयते और यहां पर पुलिस तैनाथ है आपको यहां पर दोनों और आ रहा था और यह जो पिलर आप देख रहे हैं हम आपको यह तस्विर दिखा रहे हैं यह इस पिलर जो चस्नीदों ने बताया उनके मताबिक यहीं पर वो दर्वाजा खुला हुआ था पंताबनर जी थोड़ा सा किनारे की और निकल करके लोगों को ग्रीट कर रही थी और मिठाई के दुकान के जो चलाने वाले हैं माहिती में शानमंडार नाम हैं उन्होंने भी हम कौन रिकॉर्ड कहा कि उनके यहां से बरफ गई और बरफ पुलिस वाले लेकर के गए तो यह है पूरी आई विटनेस की कहानी जो उन्होंने कैमरे पस बताया अब इशेक मैं यह चाहूँगा कि आप जिस पिलर का जिकर कर रहे हैं उस पिलर के पास जाके अगर आप हमें बता सकें क्योंकि वो तस्वीरे हम सबने देखी हैं अब दो संभावनाय नजर आती है ममता बेनरजी की कार पिलर के पास खड़ी होती है दर्वाजा एक खुला पाएं कि आकर क्या हुआ होगा बिल्कुल एक्जैट्टी ठीकि समीर आप जो कह रहे हैं वही करने कोशिश करता हूं मैं यह पिलर आपको दिखा रहा हूं फिर से एक बार चेतंजर आईएगा और आप यूं समस्लिजे कि इधर से गाड़ी उनकी आ रही थी जो स्लो थी लेकिन गाड़ी आगे बढ़ रही थी और उसी बीच में चस्नीदर मताबिक यह जो पीलर आप देख रहे हैं उसी पीलर से वह उनका जो जो दर्वाजा था वो टकराया और चुकि मंतार जिनर्जी बाहर के और निकली हुई थी तो उसके नाते सीधा वो जो जटक लगा है और जो दर्वाजे की ठोकर है वो उनको लगी उनको काफी चोटे आई और उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं मिठाई के दुकान यहीं से बर्फ लेकर के गए इस मिठाई के दुकान के जो मालिक है उसने हमको बताया और पुलिस वाले खुद लेकर के आए बर और देखी इस समय यही पिलर सेंटर आप अट्रेक्शन बना हुआ सारी मीडिया इसी पिलर की बात पर रहे हैं यहां पर जह हमका लाए थे शाम को समीर सबसे मेले हम यहां ठीक है और उसी समय यह पिलर की का इस प्रफ नाइन रोज सुधह साथ बजी और शाम साथ बजी प्पार